इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Maxpride 100 Tablet डॉक्टर के पर्चे पर मिलने वाली दवा है, जिसका उपयोग स्किजोफ्रेनिया का इलाज करने के लिए किया जाता है, एक मानसिक विकार जो मतिभ्रम और भ्रम रोग जैसी समस्याएं पैदा कर देता है और साथ ही व्यक्ति के सोचने और व्यवहार करने की क्षमता को भी प्रभावित कर देता है। Maxpride 100 Tablet भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है, विशेष रूप से सोने से पहले। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में ही लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो उसे जल्द ही ले लें। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। यह आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क्योंकि इससे आपके लक्षणों की अवस्था और भी खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी और मुंह में सूखापन होना शामिल है। शुरुआत में जब आप पोजीशन बदलते हैं तो यह दवा ब्लड प्रेशर में अचानक कमी ला सकती है, इसलिए अगर आप बैठे या लेटे रहे हैं तो धीरे धीरे उठना बेहतर होता है। इससे चक्कर आने और नींद आने की समस्या भी होती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव न करें या कुछ भी ऐसा न करें जिसमें दिमाग को एकाग्र रखने की आवश्यकता हो। यह दवा वजन बढ़ना उत्पन्न कर सकती है और ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ा सकती है। हालांकि स्वस्थ आहार और व्यायाम नियमित रूप से कम करके अपनी लाइफस्टाइल को संशोधित करना इस दुष्प्रभाव को कम कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।